आज के युग में जहां सजा देने के लिए लाखों बार सोचा जाता है वहीं पहले ऐसा नहीं होता था। और राजा ही केदीों को सजा दिया करते थे पहले सजा देने के लिए ख्रूरता की सारी हदे पार कर दी जाती थी वैसे आज भी कई मुस्लिम देसों में क्रूरता से सजा दी जाती है जबकि विक्सित देसों में ऐसा नहीं होता भारत में तो जवने दवर में जाने कुछ एइसी कुछो क्रूर सजाओं की कीलो वसी यूरॉप में टर्चर करने के लिए अप्रादी को एक पार कीलो को दृष्य कर्णा ब्त पर बेटा दिया जाता थ है ऑर इसे अप्रादी के हर एक अंग में आवशयनिये दर्द होता था और भयानक तरीके से उसकी मौत होती थी सूली पर चड़ाने की सजा कुछ देशों में आज भी सजा देने के लिए इस तरीके का परयोग किया जाता है इसमें पीडित को लकडी के तक्ते पर कील के सहारे मरने तक लटका कर रखा जाता था और उन्हें सहर के ब दूरता का अंदाजा लगा सकते हैं पीतल का बैल प्राचीन यूनान में अपरादियों को सजा देने का यह तरीका बहुत ही कॉमन था पीतल से बने एक विसाल वैल के अंदर अपरादी को बैठा दिया जाता था और उसके नीचे आग लगा दी जाती थी इससे वैल का यह द्वारा इस तरह की सजा का आरंब किया गया था वे ऐसा कर अपने दुस्मनों और जासूसों को सजा दिया करते थे इसके अंतरगत अपरादी के एक पैर को सिमेंट से जमा कर उसे गहरे पानी में छोड़ दिया जाता था सिमेंट के भारी वजन के कारण वे अपरादी तैर नहीं पाता था और पानी के भीतर तड़ तड़ कर उसकी मौत हो जाती थी रैक किलिंग इतिहास में इससे जाता भयानक सजा साय दी रही होगी इस सजा के अंतरगत अपरादी को एक रैक पर लिटा दिया जाता था तथा उसके हातों और पैरों को अलग अलग रस्यों से बांध दिया जाता था हातों और पैरों को बांधने के बाद रसीयों को तब तक खेचा जाता था जब तक अपरादी के हाथ कंदों से उखड के अलग नहीं हो जाते और पैर कमर से उखड नहीं जाते सजा का ऐसा भयानक रूप जिसे देखने वाले इंसान के भी रॉंग्टे खड़े हो जाते थे दोस्तो आज के कलेक्शन में बस इतना ही वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए ऐसे और भी वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल हिंदी फैक्ट्स